शांति। आपका प्रश्न है कि सारी स्त्रियां यदि ब्रह्मा कुमारियां बन जाएं तो सृष्टि कैसे चलेगी? सारी गृहस्थी बिगड़ जाएगी, सारा संसार बिगड़ जाएगा, सारे संसार की व्यवस्था खराब हो जाएगी, घर गृहस्थ सारा सत्यानाश हो गया। बिल्कुल यही प्रश्न सब लोग पूछते हैं, शब्द अलग अलग होते हैं, चाहे वो पुरुष हो तो चाहे वो स्त्री हो। उसने यदि ब्रह्मचर्य का पालन किया, सृष्टि को पावन बनने में पहला कदम है खुद को पवित्र बनाना। जब मैं खुद पवित्र बनता हूं तब पता चलता है कि इसने कौन सी अट्टी चक्की का आटा खाया है, कितना ये श्रेष्ठ बना है, कितना ये व्यवहार कुशल बना है, कितना ये चरित्रवान बना है। जितना वो चरित्रवान बनेगा, उनके <coughs> बताए हुए डायरेक्शन पर चलकर वो भी वो भी श्रेष्ठ बनेगा। अब पवित्र बनने के कारण ये तो पहली बात है ही कि संतान की वृद्धि रुक जाएगी। कुछ लोगों, कुछ जगहों पर घर गृहस्थ के अंदर झगड़े भी हुए, हो भी रहे हैं, जहां पर पति ज्ञान में नहीं चलता। जहां पति ज्ञान में चलता है और पत्नी नहीं चलती है, क्योंकि सिचुएशन अलग होती है। बाकी बाबा कहते बच्चे ये दुनिया मेरी है, चिंता तुम्हें क्यों, मैं ही बेस्ट फैमिली प्लानर हूं। एक मुरली में बाबा ने कहा कि जाके हेल्थ मिनिस्टर को बता दो कि ये फैमिली मेरी है, मैं अपनी फैमिली को देख सकता हूं। सारी बात तो निर्भर करनी है कि परमात्मा सारी सृष्टि का रचयिता, वो सारी सृष्टि का मालिक, चिंता उसको या हमें।
क्या? तो ये फैमिली बाबा की चिंता बाबा को, बाबा कह रहा है कि मैंने सारी आत्माओं को घर ले जाना है। पहला जन्म लेने वाली 9 लाख आत्माएं होंगी, लगभग कम भी हो सकती हैं, कोई फिक्स नहीं है, परंतु ये जरूर है कि चाहे वो <clears throat> किसी भी रूप में हो। क्या? तो इसकी चिंता किसी को भी करने की जरूरत नहीं है।